अस्सलाम वालेकुम, this is Aamir from five G Properties. उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। आ गया वो शाहकार जिसका था इंतज़ार। capital smart city का masterplan आ चुका है। जी हाँ, हर ब्लॉक की लोकेशन रिवील कर दी गई है। ओवरसीज़ टू यानी कि overseas central, executive two, executive one की रिस्ट्रक्चर्ड प्लानिंग रिवील कर दी गई है। ऐसा masterplan जिसकी तवक्का भी नहीं की जा सकती थी कि इतना ज़बरदस्त प्लान होगा। डेफिनेट बात है, capital smart city ने एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ दी है। इस सरप्राइज़ का capital smart city का जितना भी शुक्रिया अदा किया जाए वो कम है। आए, आपका टाइम नहीं लेते और इसको डिस्कस करते हैं। ये आप capital smart city की इंटरचेंज देख रहे हैं। इस इंटरचेंज से इंटर होते ही पहला डिस्ट्रिक्ट जो आ रहा है वो एविएशन डिस्ट्रिक्ट है। एविएशन डिस्ट्रिक्ट जो है, capital smart city ने एयरपोर्ट के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं, ऑफिसर्स हैं, लॉजिस्टिक पार्टनर्स हैं, उनके लिए मुख्तस किया गया। अब इसकी इम्पोर्टेंस का अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि इसकी मेन एंट्रेंस पे एविएशन डिस्ट्रिक्ट का एक बिग चंक, जिसमें logistic warehouses, cold storage warehouses, exhibition halls, technology operational offices, apartments, hospitality, food and beverages, three star hotel शामिल हैं। इसी के बाद जो अब आप देख रहे हैं गेट प्रेसेंट देख रहे हैं, ये आपकी बुलेवार्ड पे high rise commercials ground plus ten या इससे ज़्यादा के होंगे। आपके high rise commercials gate precinct district में आएंगे। Minimum ten storey, maximum forty storey. Gate precinct जहाँ पे लिखा हुआ है सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं, इसी बुलेवार्ड से अगर आप राइट साइड पे देखें तो आपको बड़े ब्लू कलर के जो कमर्शियल्स नज़र आ रहे हैं, ये आपके वो टावर्स हैं फोर्टी टावर फोर्टी स्टोरी जो आपको प्रोमो में नज़र आते रहे। इसी को राइट साइड पे जाते जाएं जाते जाएं तो मुख्तलिफ़ किस्म की आपको यहाँ पे कमर्शियल टावर्स की एक्टिविटी नज़र आ रही है। और इसी में एक इंटरेस्टिंग चीज़ जो बहुत ही यूनिक और इम्पोर्टेंट भी है वो है S P D, strategic planning division के अपार्टमेंट्स हैं और ये पूरा एरिया उनके लिए मुख्तस किया गया है। ये वो स्पेशल डिपार्टमेंट है जो न्यूक्लियर की इंस्टॉलेशंस की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी को चेक करता है। उसकी यहाँ प्रेजेंस एक वाकई सरप्राइजिंग अमल है। और capital smart city और एस पी डी का जो यहाँ पे सिक्योरिटी लेवल की सेटिस्फेक्शन इस बात की गारंटी दे रही है कि स्मार्ट सिटी एक जदीद सिक्योरिटी से लेस सिटी होगा। इसी के साथ आप अगर राइट साइड पे चले जाएं तो ये आपकी जो लोकेशन आ रही है ये आपका ओल्ड इंटरचेंज है जो यहाँ पहले कभी डिज़ाइन हुआ था, जिसको शिफ्ट करके आप न्यू लोकेशन पे किया जा रहा है। इस न्यू लोकेशन तक जो आपकी डिस्टेंस बनती है ठलिया से वो exact ten point six kilometres है। जी हाँ, ten point six kilometres from Thalian interchange आपकी इंटरचेंज आ रही है। इसी वीडियो के साथ हमारे बने रहिएगा। आपको capital smart city की जो दूसरी मोटरवे इंटरचेंज है उसकी लोकेशन भी रिवील कर रहा हूँ। फॉरेस्ट रेजिडेंस एक सेक्टर सोसाइटी ने न्यूली लॉन्च किया है जिसकी अभी तक कोई भी डिटेल नहीं दी गई। ये जैसे ही आएगी तो इसका भी हम तस्करा करेंगे। इसी के साथ आप राइट साइड पे नीचे आते जाएं तो आपका एक रिजर्व एरिया आ रहा है overseas block एफ के साथ, सेक्टर एफ के साथ। इसकी भी कोई डिटेल नहीं है, लेकिन यहाँ पे मैसिव कटिंग एंड फिलिंग चल रही है जिसका आप बाद में सोसाइटी जब भी यहाँ कोई चीज़ रिवील करेगी तो आपको उसकी डिटेल दे दी जाएगी। इसी के साथ ब्लॉक overseas block ईस्ट यानी कि overseas block वन की मैंने डिटेल्ड वीडियो बनाई हुई है, मेरे चैनल पे आप वो देख सकते हैं। overseas block ईस्ट के थोड़ा सा जो सेक्टर जे के आप ऊपर देखें वो स्पोर्ट्स एरिया है। ये इंडोर्स इंडोर स्पोर्ट्स का एक मैसिव एरिया यहाँ पे रखा गया है जो कि इससे पहले masterplan में नहीं था। एक great activity and well designing by Surbana Jurong, जिससे यहाँ पे एक खेल कूद के लिए ओवरसीज वन के लिए एक बहुत ही बेनिफिशियल एरिया मुख्तस कर दिया गया। अच्छा, back to overseas east bottom side, overseas park यानी harmony पार्क ओवरसीज, इसकी भी वीडियो भी मैंने रिसेंटली बनाई थी। यहाँ पे साढ़े तीन मरला प्लॉट्स, साढ़े तीन मरला और पाँच मरला अपार्टमेंट्स मौजूद हैं। इसकी भी बैलेटिंग फरवरी में हो रही है। इसी के साथ लेक व्यू टेरेसेस, ये अपार्टमेंट्स होंगे और शॉपिंग कम्प्लेक्स होगा। इसकी भी डिटेल जो आएगी एग्जैक्ट तो आपके साथ शेयर कर दी जाएगी। सोसाइटी ने अभी तक ये सेल आउट नहीं किया। इसी के साथ जो का सबसे ज़्यादा तस्करा जिस सेक्टर का होता है वो है लामेर। यू ए ई से इंस्पायर्ड यू ए ई से इंस्पायर्ड इस लामेर डिस्ट्रिक्ट की एग्जांपल आपको दी जाती है कि ये वॉकिंग डिस्टेंस पे आपके कमर्शियल्स होंगे, जहाँ आप साइड पे गाड़ियाँ पार करके पैदल वॉक करके यहाँ पे आप चीज़ें खरीदेंगे। सोसाइटी ने अभी तक इसकी एक भी शॉप सेल नहीं की। सोसाइटी ये खुद बना रही है, खुद ही शॉप्स कंस्ट्रक्ट करेगी और आगे free of cost initially without any rent बड़े ब्रांड्स को देगी और इन रिटर्न उनसे डिस्काउंटेड रेट पे, जो कि पूरे Rawalpindi Islamabad में या पूरे पाकिस्तान में वो इस रेट पे नहीं दे रहे, वो रेट वो यहाँ पे लेके आएंगे। इस्लामेर की अगर आप इस बात से ही अंदाज़ा लगा लें तो Rawalpindi Islamabad से एक बिग शॉपिंग टूरिज़्म यहाँ पे आएगा। रिवर फ्रंट के साथ यहाँ पे रेस्टोरेंट्स भी होंगे, तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त डिस्ट्रिक्ट बनने जा रहा है। इसी के साथ स्मार्ट ज़ू है, जहाँ पे जानवर पिंजरों में और इंसान खुलेआम नहीं बल्कि इंसान जो है कैद में होंगे, यानी कि सफारी का आपको एक्सपीरियंस मिलेगा। आप अपनी कार में होंगे और यहाँ पे जानवर आज़ादाना घूम रहे होंगे। इसी के साथ कैपिटल हिल्स, कैपिटल हिल्स में सोसाइटी जो है eight point three, nine point three and so on के मकान बना के देगी। यहाँ पे प्लॉट्स नहीं होंगे, यहाँ पे मकान ही होंगे। साथ ही अगर आप नीचे चले जाएं तो ये आपका आ रहा है chakri road और इसी के साथ ओवरसीज़ प्राइम डिस्ट्रिक्ट। इसकी भी अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाई थी। capital smart city का सबसे फास्टेस्ट डेवलप्ड ब्लॉक जो है आपका ओवरसीज़ प्राइम है। इसी के साथ ऊपर चले जाएं तो आपका आ जाता है golf course eighteen hole P G A, Harradine से डिज़ाइंड, पीटर हैराडाइन से इंटरनेशनली सर्टिफाइड, पाकिस्तान का पहला eighteen hole P G A standard का गोल्फ कोर्स जो कि दो हज़ार तेईस में फुली फंक्शनल हो जाएगा। Back to four hundred feet boulevard. इसी के लेफ्ट साइड पे चले जाएं तो ये जो जामिया मस्जिद आप देख रहे हैं, capital smart city ने इसकी लोकेशन ब्लॉक एल की राइट साइड से हटा के यहाँ कर दी है और इसका साइज़ भी बड़ा कर दिया है। ये तीन सौ कनाल का जामिया मस्जिद यहाँ पे बन रही है, जो कि पहले दो सौ कनाल की थी। बड़ी ही प्रीमियम लोकेशन रखी गई है और लोग बहुत फ़ायदा उठाएंगे इस इस मस्जिद का। इसी के सामने आप देख सकते हैं जो ये ब्लॉक है ये ओवरसीज़ सेंट्रल यानी कि ओवरसीज़ टू ब्लॉक है।
ओवरसीज़ सेंट्रल के साथ ही सामने आप देखें motorway facing Newtech University, cutting and filling इसका मुकम्मल हो चुकी है। पाँच सौ कनाल के ऊपर ये मुहीत है। एक न्यूटेक यूनिवर्सिटी का Islamabad कैंपस जो कि सबसे बड़ा कैंपस उनका यहाँ बनने जा रहा है। इसी के साथ अगर आप मोटरवे फेसिंग हम पहले इसको अगर कवर कर लें तो हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे मेडिकल कॉलेजेस और साथ क्लिनिक्स यहाँ बनेंगे। I M R I का जो एग्रीमेंट साइंड हुआ था एक बड़े अस्पताल का, वो भी यहीं पे बनने जा रहा है। इसी के साथ Ghulam Ishaq Khan institute and N D U university, दो दोनों इकट्ठी यूनिवर्सिटियाँ मोटरवे फेसिंग पे आ रही हैं। उसी के साथ एजुकेशन डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे medical college again and colleges यहाँ पे बनेंगे। इसी के साथ हिलव्यू हाइट्स है जो कि अपार्टमेंट्स बेस्ड होगा। हिलव्यू हाइट्स के राइट साइड पे आप देखें तो theme park, capital theme park बन रहा है, जिसकी अभी रिसेंट ब्रीफिंग में सी ओ असलम साहब ने एक्सप्लेन किया था कि इस जगह पे आपका एक थीम पार्क बन रहा है और खाली इसको विजिट करने के लिए ही मंथली आपकी पच्चीस हज़ार व्हीकल्स आएंगी। पच्चीस हज़ार व्हीकल्स को अगर खाली चार सौ फीट बुलेवार्ड के ऊपर अगर आप डिपेंडेंट रखेंगे तो ये यहाँ पे रश का इशू बन जाएगा, जिसको कवर करने के लिए कैपिटल थीम पार्क के साथ आपका सेकंड मोटरवे इंटरचेंज आ रहा है। इस सेकंड मोटरवे इंटरचेंज की लोकेशन कैपिटल थीम पार्क के साथ है और इसकी और पहली मोटरवे इंटरचेंज के साथ जो डिस्टेंस बन रहा है वो सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर है। सेकंड मोटरवे इंटरचेंज की एक और वजह यह भी है कि इसी के साथ आपका सी पैक बिजनेस पार्क की एक मैसिव कमर्शियल एक्टिविटी, इसी के साथ क्रिस्टल लेक, अगर उसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँ क्रिस्टल लेक को, यहाँ पे शॉपिंग मॉल बन रहा है, वाटर स्पोर्ट्स होगी, फ्लोटिंग विलेज होगा, light and musical dancing fountain होगी, लेक वाल होगा, हॉस्पिटैलिटी, फूड एंड बेवरेजेस होंगे, अपार्टमेंट्स, होटल एंड सिनेमा होगा और इसी के साथ सिल रिवर बिजनेस पार्क। अब आप अगर इसी चीज़ का आइडिया लगा लें कि लेफ्ट साइड पे इतना मैसिव बिजनेस हब बनाया गया है, तो अगर ये ओवरसीज़ वन से आ रहे होते, ओवरसीज़ सेंट्रल से आ रहे होते, ये पहले इंटरचेंज से आ रहे होते, तो यहाँ तो हर टाइम रश ही बनी रहती। इसका सोल्यूशन सेकंड मोटरवे इंटरचेंज ही था, जिसका सोसाइटी ने ऐलान कर दिया। इसकी भी अप्रूवल बहुत जल्द एक्सपेक्टेड है। इसी के साथ नीचे अगर आप देखें कैपिटल ब्लॉक डिस्ट्रिक्ट, जो कि मोस्ट लाइकली अपार्टमेंट्स ही हैं, और उसी के साथ आपका स्पोर्ट्स डिस्ट्रिक्ट नीचे है। स्पोर्ट्स डिस्ट्रिक्ट में आपके स्पोर्ट्स डिस्ट्रिक्ट में आपके cricket stadium and football stadium होगा। इसी के साथ आप देखें ऊपर तो एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट टू है, जिसकी लोकेशन जो है एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन के बिल्कुल साथ है। अब इसकी लोकेशन अगर आप ओवरऑल जज करें तो ओवरसीज़ वन से भी ज़्यादा प्राइम बन गई है कि मेन बुलेवार्ड के इतने करीब और सिलिकॉन वैली के इतने करीब कि इस जगह की रेंटल वैल्यू बहुत ही ज़्यादा अच्छी होने वाली है। इसी के साथ आपका एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन है और उसी के साथ फाइनेंशियल स्क्वायर, जो कि यहाँ पे मैसिव हाई राइज कमर्शियल्स होंगे और बिजनेस एक्टिविटी होगी। उसी के साथ सामने जो सिलिकॉन वैली है आपके मेन बुलेवार्ड के ऑपोजिट साइड पे, यहाँ पे डेढ़ लाख सिटिंग कैपेसिटी के डेस्क खाली capital smart city खुद बना के दे, देने लगा है। डेढ़ लाख सिटिंग कैपेसिटी की बिल्डिंग खुद बनाएगा capital smart city और वो आगे रेंट पे देगा इंटरनेशनल कंपनी को। इसके अलावा यहाँ पे प्राइवेट एक्टिविटी के साथ मिनिमम मिनिमम भी दो लाख एम्प्लॉयज़ खाली सिलिकॉन वैली पे काम करेंगे। I T का ये सेक्टर हब बहुत ही एक्सक्लूसिव लोकेशन पे है। इसी के लेफ्ट साइड पे अगर आप देखें harmony पार्क है। harmony पार्क का वो फाइल्स जिन्होंने लास्ट टाइम बैलेटिंग में नहीं आए उनको इस जगह पे लोकेशन अलॉट कर दी गई है। यहाँ पे प्लॉट्स एंड अपार्टमेंट्स होंगे। इसी के साथ रिवर व्यू अपार्टमेंट्स भी हैं, ये भी सिलिकॉन वैली की रेजिडेंशियल रिक्वायरमेंट को पूरा करेंगे। सिलिकॉन वैली के साथ ही आपका ओवरसीज सेंट्रल और उसके बाद गेट प्रेसेंट, और हम वापस अपने इख्तिताम पे मोटरवे इंटरचेंज पे आ चुके हैं। अब आप अगर इस masterplan को स्टडी करें या देखें तो हर ब्लॉक में कोई ना कोई ऐसी चीज़ रखी गई है कि दूसरा ब्लॉक वाला उससे जेलस हो या उसकी डिमांड करे। ओवरसीज़ वन के पास आपके प्रीमियम लामेर है, ओवरसीज़ टू के पास सिलिकॉन वैली है, यूनिवर्सिटी है, एग्जीक्यूटिव टू के पास सिल रिवर बिजनेस हब है, फाइनेंशियल स्क्वायर है। इसी तरह harmony पार्क के पास सिलिकॉन वैली है, एजुकेशन डिस्ट्रिक्ट है, best for rental income. Capital theme park के पास रेंजर्स ब्लॉक है, सीपेक बिजनेस टावर है, क्रिस्टल लेक है, हर ब्लॉक में कोई ना कोई ऐसी चीज़ रखी गई है कि कोई भी ब्लॉक दूसरे से बुरा नहीं है। हर ब्लॉक की अपनी अहमियत है, इम्पोर्टेंस है। कोई भी ब्लॉक किसी भी हवाले से कमतर नहीं है। इसीलिए इस masterplan को देख के आप बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज़ होंगे, जैसे कि मैं हुआ था कि यार बहुत ही well planned well designed block है, जिसको सोच भी नहीं सकते थे कि इतना अच्छा डिज़ाइन कोई कर सकता है। जी हाँ व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।